हरिओम प्यारे दर्शकों, प्यारे मित्रों, स्वागत है आप सभी का the knowledge Guru के इस यूट्यूब चैनल पर। तो चंद्र ग्रहण पर गर्भवती महिलाएं भूल कर ना करें अनदेखी, जानें इस दौरान क्या करें क्या नहीं, और बताएंगे सूतक काल का सही समय और चंद्र ग्रहण कब से कब तक लगने वाला है, पूरी जानकारी बताएंगे, ग्रहण की टाइमिंग क्या है और सूतक काल का समय क्या है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चंद्र ग्रहण में प्रेग्नेंट लेडी क्या करें, तो कल साल का आखिरी सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है। इसके सूतक काल शाम चार बजे से शुरू हो जाएंगे और ग्रहण रात एक बजे से लगेगा। ग्रहण की कुल अवधि एक घंटे की होगी। ग्रहण रात दो बजे खत्म हो जाएगा। ग्रहण के सूतक काल मान्य होंगे। सूतक काल लगते ही सभी मंदिरों के कपाट बंद हो जाएंगे और भगवान की पूजा अर्चना रोक दी जाएगी। आपको बता दें, ग्रहण लगने के बाद कुछ विशेष नियमों के बारे में ज्योतिषियों द्वारा बताया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि सूर्य और चंद्र ग्रहण दोनों ही गर्भवती महिलाओं को प्रभावित करते हैं। सिर्फ गर्भवती महिलाओं ही नहीं, उनके बच्चे की सेहत के लिए कुछ नियमों का ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को पालन करना चाहिए। आपको बता दें कि इन बातों को लेकर कोई साइंटिफिक अप्रोच नहीं है, लेकिन मान्यताओं के अनुसार लोग इन नियमों को मानते हैं। आइए जानते हैं ग्रहण और सूतक काल में गर्भवती महिलाओं को क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के दौरान बाहर नहीं जाना चाहिए और घर में ग्रहण के दौरान कुछ नहीं खाना पीना चाहिए। सूतक काल में खाना नहीं खा सकते हैं। घर में चंद्रमा की रोशनी से भी बचना चाहिए। ग्रहण के बाद स्नान करके घर में गंगा जल छिड़कना चाहिए। मंदिर साफ करके पूजा अर्चना करनी चाहिए। यह भी कहा जाता है कि ग्रहण के दौरान सब्जी काटना, चाकू आदि चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। कोशिश करनी चाहिए कि इस समय भगवान का जाप करें, फिर किसी धार्मिक किताब को पढ़ें। ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं, बीमार लोगों, बच्चों, बूढ़ों के लिए पानी, दवाई पानी को लेकर कोई नियम नहीं है। सूतक काल से पहले ये लोग खाना भी खा सकते हैं। इस दौरान धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सूतक काल के दौरान वातावरण में उपस्थित चीज़ें नकारात्मक असर डालती हैं, इसलिए सूतक काल को दूषित काल भी कहा जाता है ज्योतिष शास्त्र के अनुसार। लेकिन ग्रहण के दौरान खाने की वस्तुओं में तुलसी के पत्ते डाल देना चाहिए।